आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा है। जीएसटीआर 9C की Late Fee Pay करने की अब आपको जरूरत नहीं है। सर ऐसा आप क्यों कह रहे हो? भैया देखो, एक High Court की जजमेंट है, केरला High Court की जजमेंट है, बहुत अच्छी जजमेंट है। आज इस वीडियो में इसका एनालाइज करेंगे और हो सकता है अगर आपने जीएसटीआर 9 या 9C अभी तक नहीं भरी है या लेट फाइलिंग कर रहे हो तो आपकी भी लेट फीस माफ हो जाए। तो अब हुआ क्या था इस केस में, इस केस को समझिएगा। यहाँ पर जो पिटिशनर था, जो असेसी था, उसने क्या करा, 17 18 18 19 19 20 की अपनी जीएसटीआर 9 को फाइल करा और फाइल करते समय लेट फीस दी सत्तावन हजार छह सौ रुपये, लेकिन उसने अपनी 9C को फाइल नहीं करा, 9C को उसने बाद में फाइल करा। तो इसने करा गया कि 17 18 18 19 19 20 की जो ड्यू डेट थी वो इस प्रकार थी, लेकिन ड्यू डेट के बाद, ठीक है ना, ड्यू डेट के बाद इसने अपनी 9 फाइल करी और उस पर जो लेट फीस बनती थी वो जमा कर दी, ठीक है ना। 9C उसने बड़ी लेट फाइल करी एक एक साल बाद, उस पर कोई लेट फीस जमा नहीं करी। तो डिपार्टमेंट ने क्या करा, 29 मार्च 2023 को, 29 मार्च 2023 को उसे नोटिस भेज दिया और उस पर यह बोला कि भैया दो लाख तिरानवे हजार छह सौ रुपए की लेट फीस आपको देनी है, आप इसे दो और बताओ आप पे लेट फीस क्यों ना लगाई जाए। असेसी ने इसका रिप्लाई दिया। असेसी ने इसका रिप्लाई में क्या बोला कि भैया देखो, जब मैंने 9 फाइल कर दी और 9 में मैंने लेट फीस भी दे दी, अब आप 9C पे मेरे ऊपर लेट फीस नहीं लगा सकते। यहाँ पर डिपार्टमेंट क्या कह रहा था, डिपार्टमेंट कह रहा था नहीं भाई साहब, सेक्शन 47 की लेट फीस, ठीक है ना, हम तो 9C नहीं भी आपने भरी तो भी लगाएँगे। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना क्या डिपार्टमेंट सही है, क्या असेसी सही है। अब बात पहुँची High Court में। जब बात High Court में पहुँची तो High Court ने कहा भाई तुमने एक एमनेस्टी स्कीम भी दी थी, ठीक है। डिपार्टमेंट ने कहा हाँ जी एमनेस्टी स्कीम तो दी थी, लेकिन जो एमनेस्टी स्कीम का पीरियड था तो वो तो 1 अप्रैल 2023 से 31 अगस्त 2023 तक का था, लेकिन असेसी ने तो उस पीरियड में रिटर्न नहीं फाइल करी, उससे पहले रिटर्न फाइल करी है, तो असेसी को एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट नहीं मिलना चाहिए। भैया High Court चकरा गया कि भैया जो व्यक्ति लेट फाइल कर रहा है उसे तो आप एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट दे रहे हो, और जिस व्यक्ति ने उस एमनेस्टी स्कीम आने से पहले ही अपनी रिटर्न्स को फाइल कर दिया आप उसे उसका बेनिफिट नहीं दे रहे, भैया ये तो गलत बात है। तो यहाँ पर High Court ने संज्ञान लेते हुए बोला कि भैया देखो, पहली चीज तो इसे ऐसे समझो कि इस असेसी ने एमनेस्टी स्कीम आने से पहले रिटर्न फाइल कर दी तो इसके ऊपर लेट फीस ना लगे। और दूसरी बात दूसरी बात High Court ने क्या बोला कि भाई देखो, पहली चीज आप सेक्शन 44 को पढ़ो, तो सेक्शन 44 को जब आप पढ़ते हो तो उसमें एक नाइन है और एक नाइन सी है, और जो नाइन सी है वो क्या है, वो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है, वो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है, और जब वो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है वो तो कोई रिटर्न नहीं है। तो अगर असेसी ये वाली रिटर्न को फाइल कर देता है तो उसके ऊपर, ठीक है ना, उसके ऊपर लेट फीस नहीं लगनी चाहिए। तो यहाँ पर, ठीक है ना, डिसीजन क्या दिया कोर्ट ने, कोर्ट ने डिसीजन ये दिया कि भैया अगर इसने नाइन सी नहीं फाइल करी है, नाइन फाइल कर दी और एमनेस्टी स्कीम से पहले फाइल कर दी तो इस पर कोई लेट फीस नहीं लगनी चाहिए। अब असेसी कहने लगा सर जो मैंने ये सत्तावन हजार रुपए की लेट फीस जमा करी है ये मुझे रिफंड कर दो। High Court ने कहा नहीं भाई ऐसा नहीं, जो तुमने पे कर दी वो कर दी, उसका रिफंड नहीं मिलेगा, लेकिन ठीक है ना अब आपको कोई और लेट फीस अलग से नाइन सी के लिए सेपरेट पे नहीं करनी है। अब यहाँ से हम किस कंक्लूजन पर पहुंचे हैं कि अगर आपकी नाइन फाइल है, ठीक है ना, और नाइन सी आपने फाइल नहीं करी है तो आपको लेट फीस देने की जरूरत नहीं है, आप ये वाली जजमेंट यूज कर सकते हो। ठीक है, अगर आपने एमनेस्टी स्कीम से पहले फाइल कर दी है तो भैया आपको उस वाले केस में भी कोई लेट फीस देने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर कई लोगों का क्वेश्चन ये आता है सर ये केस लो कहाँ पर मिलेगा? भैया ये केस लो हमारी मैगजीन में मिलेगा। कौन सी मैगजीन में मिलेगा? मई 2024 की मैगजीन में मिलेगा। सर आपकी मैगजीन पहले तो आती थी, अब नहीं आती। भैया हुआ क्या होगा ना, तुम्हारा सब्सक्रिप्शन एक्सपायर हो गया होगा, तो आप क्या करो अपने सब्सक्रिप्शन को रिन्यू करा लो पेमेंट करके। सर हमने तो आज तक अपनी मैगजीन देखी नहीं कि कैसी है, तो कोई बात नहीं, आप हमारे को व्हाट्सएप करो, हम आपको सैंपल कॉपी दे देंगे। अगर आपको सैंपल कॉपी अच्छी लग रही है तो आप हमारी पूरी मैगजीन भी ले लेना। अच्छा सर ये तो हुआ G S T R nine nine C को लेकर। सर अभी क्या हो रहा है कि सेक्शन 47 की लेट फीस आ रही है जीएसटीआर वन के केस में। सर हमारा ऑडिट हो रहा है, ऑडिट के अंदर डिपार्टमेंट कह रहा है भाई जीएसटीआर वन लेट फाइल करी थी तो भैया उसकी लेट फीस दो। अब यहाँ पर इस चीज को समझो, जीएसटीआर वन की जो लेट फीस है वो सेक्शन 47 तो लगाता है, सेक्शन 47 तो लगाता है, लेकिन पोर्टल नहीं लगाता। तो भैया अगर अब आपने डिपार्टमेंट के नोटिस के हिसाब से ये पेनल्टी या लेट फीस पे कर दी तो भाई वैसे तो ठीक है क्योंकि सेक्शन कहता है लेट फीस लगनी चाहिए, लेकिन अगर ऐसा हुआ कि भैया गवर्नमेंट ने कोई एमनेस्टी स्कीम ला दी या गवर्नमेंट ने सेक्शन 47 की लेट फीस वेव ऑफ कर दी जीएसटीआर वन के लिए, तब क्या होगा? तब आपको रिफंड थोड़ी मिलेगा। तो अब यहां पर आप इस High Court की जजमेंट को यूज कर सकते हो, ठीक है ना, जीएसटीआर वन के लिए भी कर सकते हो कि भैया अभी तो हम जीएसटीआर वन की लेट फीस नहीं देंगे जब तक पोर्टल कैलकुलेट नहीं करेगा, जब पोर्टल कैलकुलेट करेगा तब हम देंगे। और हो सकता है जीएसटीआर वन के लिए कोई एमनेस्टी स्कीम भी आ जाए, तो अगर हमने उस एमनेस्टी स्कीम से पहले फाइल कर दी होगी तो इस जजमेंट का बेनिफिट हमें भी मिल जाएगा। तो आप ये वाली चीजें भी अपनी जीएसटीआर वन की लेट फीस में लगा सकते हैं। अच्छा सर अगर नोटिस आ गया जीएसटीआर वन की लेट फीस का दस हजार का, कल को ये बीस हजार तो नहीं होगी? आंसर इज नो।
क्योंकि जो लेट फीस का नोटिस है वो दस हजार है, वो तो दस ही हजार रहेगी। तो आप इस वाले केस को आगे तक ले जा सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ठीक है ना जी। आपको अगर वीडियो में कुछ भी सजेशंस देना है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो आप हमारी वीडियो को लाइक भी करो और आपका क्या व्यू है ये हमें बताओ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.